Hi guys, welcome back to my channel. Friends, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही बढ़िया वाली Remedy शेयर करने जा रही हूँ और ये Remedy जो है ये hair mask के लिए है। तो गाइस, आज मैं आप लोगों को hair mask बताने वाली हूँ। घर में ही आप एक बढ़िया वाला hair mask कैसे बना सकते हैं और इसके रिज़ल्ट बहुत ही अमेजिंग वाले रिज़ल्ट हैं। मतलब इससे आपके हेयर Silky, Shiny और एक्सट्रीमली Silky और शाइनी बनेंगे और आपकी HairGrowth भी होगी इससे। तो गाइज़, मैं आप लोगों को आज लाइव रिज़ल्ट दिखाऊंगी। इस hair mask को लगाने के बाद भी मैं आपको अपने हेयर्स दिखाऊंगी। तो गाइज़, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, स्टार्टिंग से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैंने ये hair mask कैसे यूज़ किया, इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट इसमें डाले गए हैं। तो चलिए, मैं ज़्यादा बातें ना करते हुए और ज़्यादा आपका टाइम ना ख़राब करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेती हूँ। तो let's get started. तो गाइज़, यहाँ पे सबसे पहले लिया है कर्ड। ये जो है ये कर्ड है गाइज़ और ये थिक वाला कर्ड है। इसको आप नॉर्मल जो कर्ड होता है ना आपका, उसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो उस सारे पानी को आप लोग एक हैंकी में डाल के निकाल लीजिएगा या किसी भी मलमल के कपड़े में कैसे भी निकाल करके आप निकाल लीजिएगा सारा पानी। और सिर्फ आपको ऐसा दही लेना है, ये आप देख रहे हो ना, इस तरीके से आपको ये दही लेना है बस। और उसके बाद आपको क्या करना है कि आप लोगों ने बहुत सारी Remedy देखी होंगी जिसमें लोगों ने सिर्फ एम ही दही दिखा देते हैं तो बहुत पतला थिक, बहुत ज़्यादा पतला सा वो आपका hair mask हो जाता है। लेकिन अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपका hair mask बहुत ही क्रीमी सा बनेगा, ठीक है। अब दूसरा इंग्रेडिएंट हमको लेना है एग, मतलब अंडा। तो गाइज़, यहाँ मैं अंडा ले रही हूँ। अंडे में आप सब जानते हैं कितनी मतलब विटामिन ई वगैरह होता है, आपके हेयर, हेयर को कितना Silky Shiny बना के रखता है गाइज़। तो आप लोग, मैं इसकी जगह पे अगर जो अंडा यूज़ नहीं करते हैं उनके लिए बता दे रही हूँ, यहाँ पे आप ई वन का कैप्सूल ले सकते हैं विटामिन ई का। तो आप इसको क्या कर सकते हैं, अंडे की जगह पे Replace कर सकते हैं इस चीज़ को। और आप एक अंडा डालिए और एक अंडे की जगह पे अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप चार से पाँच विटामिन ई के कैप्सूल डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ ऑलिव ऑयल और ये ऑलिव ऑयल जो है जो आपके बालों को नरिशमेंट देगा, आपके बालों को स्मूथ बना के रखेगा। और जो क्योंकि हम जो चीज़ें लगा रहे हैं ना उससे आपके हेयर थोड़े से रूखे से हो जाएंगे, इसलिए हमें ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ कैस्टर ऑयल। और कैस्टर ऑयल आप सब जानते हो कि HairGrowth में कितना अच्छा काम करता है कैस्टर ऑयल। और, और ये थिक भी बहुत ज़्यादा होता है गाइस, तो बहुत थोड़ा ही हम इस्तेमाल करेंगे। और इसके बाद मैं यहाँ डालने वाली हूँ असेंशियल ऑयल, और ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है गाइस, बिल्कुल ऑप्शनल है ये। आप डालना चाहते हैं तो डालिए, नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिए। मैं यहाँ पे इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि बहुत से लोगों को, मतलब ज़्यादातर लोगों को एग की स्मेल बिल्कुल पसंद नहीं आती है, तो इसके लिए हम यहाँ पे इसको यूज़ कर रहे हैं जिससे कि एग की जो स्मेल है वो दब जाए इसके आगे, तो इसलिए बस इसको यूज़ कर रही हूँ मैं। अब मैंने ये ले लिया है कर्ड, तो इसको लेने के बाद अब मैं यहाँ पे एग डाल डाल रही हूँ इसके अंदर। एक एग डाल लीजिएगा, नहीं अगर आप एग यूज़ कर रहे हैं तो आप चार से पाँच विटामिन ई के कैप्सूल डाल सकते हैं इसके अंदर। तो गाइस जब मैं ये एग फोड़ रही थी तो बहुत ही <laughs> कितना गंदे तरीके से ये एग फूटा है यहाँ पे। तो बस मुझे एग डालना था, तो ये देखिए आपने मैंने एग डाला है और बस पता नहीं क्यों ऐसा फूटा ये सब कुछ <laughs> मिक्स मिक्स हो गया, पहले से ही मिक्स हो गया वो। और अब इसके बाद मैं डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल, ये हमको वन टेबल स्पून डालना है, मतलब एक चम्मच डालना है। इसके बाद कैस्टर ऑयल डाल रही हूँ, ये हमको आधा चम्मच डालना है, हाफ टी स्पून, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा थिक होता है इसलिए मैं सिर्फ हाफ टी स्पून डाल रही हूँ इसके अंदर। अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे एसेंशियल ऑयल, जैसे कि मैंने आपको बताया ये सिर्फ इसलिए है और इसकी हमें कम से कम आठ दस बूंदें लेक डालनी है। और ये सिर्फ इसलिए डाला है क्योंकि आपकी जो एग की स्मेल है वो थोड़ी कम आए, क्योंकि बहुत एग की स्मेल आती है तो बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं कुछ लोग। अब इस मिक्स को इसको हम मास्क को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना। तो आप देख रहे हो ना कितना क्रीमी क्रीमी सा ये मिक्सर बन के मिक्स बन के तैयार हो गया है आपका। और इस तरीके से आपको ये बना के तैयार कर लेना है। और अब मैं आपको यहाँ पे, और हाँ मैंने जो एसेंशियल ऑयल डाला था आप उसकी जगह पे रोज़मेरी और एसेंशियल ऑयल भी डाल सकते हैं, HairGrowth में बहुत अच्छा काम करता है। अब मैं आपको हेयर पे लगा के दिखाती हूँ, तो आप मेरे पहले हेयर देख लीजिए कैसे हैं, क्योंकि मैं आपको लाइव रिजल्ट दिखा रही हूँ इसलिए मैं बता रही हूँ। आप मेरे हेयर देखिए पहले कैसे हैं, कितने रूखे रूखे से, मतलब आप देख रहे हो ना कैसे उड़े उड़े टाइप के हो रहे हैं मेरे बाल। और अब मैं ये मास्क लगाऊंगी तो उससे पहले मैं कॉम कर ले रही हूँ। आपके जितने भी टेंगल हो गए ना आपकी हेयर में वो सब रिमूव कर लीजिएगा, उसके बाद इस hair mask को लगाइएगा। तो इस तरीके से मैं दो पार्ट में डिवाइड कर ले रही हूँ अपने हेयर को। आप देख रहे हैं जैसे वीडियो में, इस तरीके से आपको कर लेना है, दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है। और उसके बाद पहले मैं हाफ पे लगाऊंगी, फिर दूसरी तरफ ऐसे लगाऊंगी, ठीक है, इस तरीके से। और ये दिखने में ऐसा लग रहा था बिल्कुल क्रीमी क्रीमी सा लग रहा था, मन कर रहा था खा जाओ इसको, इस तरीके से था ये, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और अब आप देख रहे हो ना, मैंने पहले बीच में लगाया, फिर इसको थोड़ा थोड़ा पार्ट करके बालों का, फिर मैं ऐसे करके लगाऊंगी इसको, थोड़ा थोड़ा पार्ट करके आपको फिर लगाना है, क्योंकि आप एक एक साथ पूरे बालों में मत लगाइएगा। और आप रूट पे भी लगा लीजिएगा इसको, रूट पे और टिप पे, मतलब आपको पूरी हेयर पे आपको लगाना है, रूट पे, टिप पे, हर जगह आपको ये hair mask लगाना है। और रूट पे इसलिए क्योंकि हमने इसमें HairGrowth के लिए कुछ डाले हैं, मतलब एलो सॉरी क्या नाम बोले उसका, कैस्टर ऑयल डाला है हमने इसमें, तो वो HairGrowth में बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए हमें रूट पे भी इसको लगाना है। और एग भी डाला है, तो एग भी आपके बालों को नरिशमेंट देगा और आपके बालों में silky शाइनी बनाएगा आपके बालों को। और एलोवेरा जो सॉरी हमने ऑलिव ऑयल डाला है वो आपके बालों में रूखे नहीं होने देगा आपके हेयर को इन सारी चीज़ों में। और जो हमने दही डाला है ना, उसमें आप जानते ही हैं कितना विटामिन ई वगैरह विटामिन वगैरह होता है, बहुत कुछ होता है, तो वो आपके हेयर को सिल्की शाइनी एंड स्मूथ बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है दही। तो बस तरीके से आप पूरे हेयर पे अपना ये hair mask लगा लेंगे, जैसे कि मैं लगा रही हूँ इस वीडियो में। और आप देख रहे हैं बहुत जब लंबे बाल होते हैं ना यार, बहुत मुश्किल होती है यार बालों में इस तरीके से लगाना, <laughs> मतलब बहुत गंदा गंदा सा लगता है, लेकिन कोई नहीं, पर लगाना तो पड़ता ही है। तो इस तरीके से देख रहे हैं आप, मैंने पूरे बालों में लगा लिया है एक तरफ। और अब मैं इसी ऐसी ही तरीके से जैसे मैंने यहाँ लगाया था वैसे ही मैं दूसरी तरफ भी इसको लगा लूँगी। तो बस ये देखिए मैंने दूसरी तरफ भी इसको लगा लिया है इसी तरीके से, और आप देख रहे हैं दोनों तरफ इस तरीके से लग गया है। और अब आप चाहो तो इसका बन बना लीजिए, नहीं तो आप ऐसे ही छोड़ दीजिए अगर आपको ठीक लगता है। लेकिन मैं यहाँ पे इसका बन बना लूँगी और बन बनाने के बाद एक क्लिप सेट कर दूँगी इस पर ताकि ये गिरेगा नहीं। और अब मैं यहाँ पे एक पॉली बैग मतलब लगाऊंगी इसके ऊपर, जिससे कि वो मेरी जो अंडे की स्मेल होगी ना <laughs> वो ज़्यादा बाहर तक नहीं आएगी, तो ठीक है चल जाएगा काम। तो इसलिए मैंने यहाँ पॉली बैग लगा लिया है। अब हमको इसको एक घंटे के लिए रखना है और एक घंटे बाद इसको वॉश कर देना है। तो अब आप लाइव रिज़ल्ट देख लीजिए, ये लाइव रिज़ल्ट है गाइस, हेयर वॉश करने के बाद आया है ये। ऐसा ही नहीं है कि मैंने पहले वीडियो बना लिया हो तब मैं आपको दिखा रही हूँ, ये लाइव रिज़ल्ट है। तो आप देख लीजिए मेरे हेयर कितने सिल्की शाइनी एंड स्मूथ देख रहे हो ना आप मतलब। और ये hair mask मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया था। पहले मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि मैं लगाऊंगी तो पता नहीं क्या वर्क करेगा क्या नहीं करेगा, लेकिन जब मैंने लगाया तो बालों में मतलब बहुत ही ज़्यादा सिल्की और शाइनी हो गए थे। लेकिन गाइज़ मैं एक चीज़ आपको बोल दूँ, अगर आप लोगों के दिमाग में ऐसा कुछ आ रहा होगा कि सिल्की शाइनी बाल हो जाते हैं तो बहुत स्मूथली और स्ट्रेट वगैरह टाइप के हो जाते हैं, वो नहीं होंगे। सिल्की शाइनी का मतलब है बहुत ज़्यादा सिल्की से हो जाएंगे, आप फिंगर डालेंगे अपने बालों में तो बहुत ज़्यादा सिल्की शाइनी से लगेंगे और उस तरीके से सिल्की शाइनी होंगे, एकदम स्ट्रेट जैसे आप बोल रहे हो ना हीरोइंस वगैरह के होते हैं वैसे एक्टर्स वगैरह के होंगे, वो चीज़ नहीं आएगी। तो बस सिल्की हो जाएंगे, ये मैं बोल सकती हूँ, ठीक है। तो ये रिज़ल्ट आप लोगों के सामने ही है, आप देख सकते हो, ये लाइव रिज़ल्ट है, मेरे नहाने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ ये चीज़। तो और हाँ गाइज़ एक चीज़ और कि आपको ये hair mask अपने अच्छे धुले हुए बालों में ही लगाना है। मैंने यहाँ पर एक दिन पहले धो लिया था और उसके बाद नेक्स्ट डे मैं इस मास्क को यूज़ कर रही हूँ। गंदे बालों में इस मास्क को बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। I hope guys आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों ने ये hair mask यूज़ कर लिया है कभी या नहीं, और अगर नहीं किया है ना तो एक बार इसको ट्राई ज़रूर करके देखिएगा, बहुत ही अमेजिंग वाला रिजल्ट देके जाता है ये hair mask, ठीक है। और मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, उसके बगल में ही एक बेल आइकन, उसको ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे ऐसी आने वाली रेमेडीज़ वगैरह और वीडियोज़ वगैरह आप लोग मिस ना कर पाएँ। तो आप लोग मुझे INSTAGRAM पर, FACEBOOK पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं आपको नीचे मेंशन कर दूंगी, तो वहाँ से देख लीजिएगा और प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा। और गाइज़ वीडियो को कर दीजिएगा शेयर अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, जिससे वो लोग भी ये hair mask एक बार यूज़ करें और अपने बालों में फ़र्क देख पाएँ, बहुत अच्छा silky शाइनी एंड स्मूथ बना सकें अपने बालों को। और गाइज़ ठीक है, मैं आप लोगों से फिर मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और गाइज़ प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट हो जाते हैं हम लोग। तो बस वीडियो अच्छी लगी हो और आपके कोई भी सजेशन हो ना कि मुझे और कैसी वीडियो बनानी चाहिए, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं आपके लिए, आप लोगों के लिए कोशिश करूँगी उसे वीडियो लाने के लिए। तो चलिए गाइज़, मैं आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा।